Welcome friends, आप सभी का फिर से एक बाहुत सुआ गया थे Crazy 4 Movies मैं हमाँ आज ओफ फिल्मी टॉक को फ्रेशन एपसोड के साथ जांपर आपको देते हैं South और हेनलो फिल्मो स्चुडी हर एक latest update तो आज दोस्तों बहुत बहुत जाया ना करते हुए स्टार्ट करते हैं फिल्मी टॉक के एपसोड नमबर 297 को तब सुर के शुरुआत करते हैं सबसे पहले 15 अगस्ट को रिलीज होने जा रही धेट सारी फिल्मों से तो वैसे तो आप सभी को बताई है कि अलरड़ी 15 अगस्ट की डेट एक ऐसी डेट बन चुकी है जहाँ पर लाइन लगी हुई है फिल्मों की और यह सभी फिल्में अल्मूस्ट आने ही वाली हैं कोई भी अपने कदम पीछे लेने को जो है आज की डेट में तयार नहीं है और इसी लिस्ट में जो है अब एक और नई फिल्म जुड़ चुकी है जहाँ पर आपको बता दे कि मास महराजार रवी देजा की अपकमिंग फिल्म मिस्टर बच्चन जो की ऑफिशल रीमेक है अजे देवगन की फिल्म रेट का ये फिल्म अब जो है पंदरा अगस को थेटरस में रूलीज होने जारी है जहाँ पर तेलगू बॉक्स आफिस पर ये फिल्म देखा जाए तो यहाँ पर डबल स्मार्ट शंकर ठंगलन के तेलगू डबड वर्जिन और साती साथ स्त्री टूब के साथ जो है क्लैश करने वाली है फिल्म के केस में जो ख़वर निकल के आ रही है वो कुछ इस तरी केस आरे है जहाँ पर बताया जा रहा है कि शायद फिल्म की जो मीकस है वो पंदरा अगस की डेट पर अपनी फिल्म को रुलीज नहीं करना चाते थे कहीं न कहीं remake factor एक जो है बहुत ही बड़ा important role play करेगा जहां पर audience के सामने जब इतने सारे options रहेंगे तो वो एक remake film को जल्दी select नहीं करेंगे खेर वो बात जो भी होगी अलग होगी पर जो cover निकल के आ रही है उससाब से makers जो है एक solo release चाते थे पर वो चाहते हुए भी जो है वो नहीं कर सकते थे उन्हें यहाँ पर OTT company के दबाब में आते हुए यहाँ पर 15 August को ही release करना पड़ा है क्योंकि आप मैं आप already एक वीडियो में बता चुका हूँ कि आज की date में release date जो है वो OTT company ही तै करती हैं तै क्या करती है उनके जो decide हुआ होगा कि 15 August को हम release करेंगे अब दूसरी film में आ चुकी है पर यह जो है अब अपनी date change नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो OTT company होगी उसने जो वो लोग जो है अपनी date change नहीं करेंगे date change हुआ तो deal में फिर बदलाब होगा और आप सभी को बताए कि आज की date में मास महाराचा रवी तेजा का film का जो business है वो बहुत जादा depend करता है non critical के उपर तो ऐसे case में उने OTT company की बात माननी ही पड़ी और इन सभी filmों के साथ जो है clash करना पड़ा अब देखते हैं clash के बीच में इस film का performance जो है वो किस तरीके का रहता है वैसे raid film के इस तेलगू remake में आपका कितना interest है comment section में जरूर बताईएगा इसके लब बढ़ते हैं आज की हमारी ugly update की तरफ जापर आज की हमारी ugly और धेर सारी update जो है जुड़ी हुई है सूरिया से तो कल यानि की 23 जुलाई को सूरिया का जरम दिन है और उनके जरम दिन के मौके पर यहाँ पर दो चीजों की announcement हो चुकी है जहाँ पर सबसे पहले तंगवा फिल्म का गाना जो है कल आपको सुभे 11 बजे सुनने को मिलेगा fire song नाम से इस गाने को जो है release करवाया जाने वाला है और मुझे उमीद है कि ये एक solid गाना निकल के आए वहीं आज ही यानि कि जैसे ही आज 12 बजेंगे रात के ही 12 बज के 12 मिनिट पर उनकी upcoming film जिसे ड्रेक कर रहे हैं कार्तिक सुबराज उस film का भी जो है कोई ना कोई promotional content जो है release किया जाएगा जस्ट एक poster release किया जहां पर बताया गया है कि let's make a wish तो बहुत जादा chances है कि film के title को या फिर first look poster को जो है यहां पर release किया जाए इसके अलावा कल उनके जरम दिन के मौके पर उनकी एक और film की announcement या फिर उससे जुड़ा कुछ और update भी जो हमें कल देखने को मिल सकता है जहां पर काफी दिनों से ख़वर निकल के आ रही है कि director नरतन और KVN production house के under में जो है सूरिया एक film में काम करने जा रहे हैं नरतन वही है जिनके साथ एक समय पर राम चुरन एक film बनाने वाले थे पर बाद में वो film floor पे उतरी ही नहीं KVN production house के बारे में आप सभी को पताई होगा toxic के producer है इविन तलबदी 69 के producer बनने के भी जो है उन्हीं के सबसे ज़्यादा chances है तो उनके साथ एक film discussion में है जिसके लेकर कुछ clarification जो है कल हमें मिल सकता है इसके अलाब अगर बात करें यहाँ पर कुछ और exciting updates की जो की निकल के आ मिड अगस्ट में जो है इस फिल्म का ट्रेलर या फिर टीजर जो है release होगा इसी के साथ सत उन्होंने फिल्म के part 2 के बारे में भी बात की उन्होंने कहा है कि part 2 की जो shooting है वो लोग जो है उसकी shooting 2026 में start करेंगे और कहीं 2027 के summers में जो है इस फिल्म का part 2 जो है हमें release होता यहां कि planning तो proper है कि release करेंगे पर यह gap जो है कहीना कहीं काफी जादा है पर at least a clarity है यहां पर किसी को इंतिजार नहीं करना पड़ेगा कि अब आ रही है अब आ रही है उनके दिमाग में clarity है कि 3 साल के बाद ही आएगी तो 3 साल के बाद ही जो है हमें वो देखने को मिलेगी उ हैं अपने अगली फिल्म पर काम करेंगे एक्चुली में उन्होंने बताय कि शिवा ने एक और फिल्म के लिए commitment दिया हुआ है और उस फिल्म को जो है वो इस बीच में खदम करने की कोशिश करेंगे जिसको लेकर कहा जा रहा है कि बहुत जादा चांसे से कि वो यह फिल्म और non-reliable दोनों ही sources के दुआरा जो है यह update निकल के आई है कि यहाँ पर फिल्म कंगवा के अंदर हमें कार्ती का cameo देखने को मिल सकता है जिया दोस्तों अभी पिछले कुछ दिनों से फिल्म के part 2 के lead पर काफी कुछ काम किया जा रहा था और अभी यह ख़बर निकल के आ आ रहा है वो है कार्ती का हाला कि यह जस्ट आत्शाम की ही खबर है तो बहुत 100% confirmation पर नहीं गया है पर मैंने जितना हो सका मैंने उतनी जगों से जो है confirm करने की कोशिश किया और हर जगे से जो है मुझे yes ही मिला है हाँ कुछ लोगों से मुझे इस तरीके का response भी मिला है कि म आनो वो छुपाने की कोशिश करने है या फिर वो इस पर confirmation देना नहीं चाहते है तो अगर आने वल दिनों में इससे जुड़ी कोई भी confirmation मिलती है या फिर 100% confirmation मिलता है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा अगर बहुत ही जल्दी confirmation आ जाता है तो आपको one take पर जो है कैदी 2 के अंदर पर just imagine कीजिए अगर वो combination कंवा में हमें पहने ही देखने को मिल जाए तो excitement किस लेवल की रहेगी देखते हैं वैसे आपका क्या personal opinion है comment section में जरूर बताईएगा पर फिर से एक चीज में कर clear कर दूँ कि just buzz level पर है अभी just शाम को ही update आई है तो किसी भी दिन तो लगी जाते हैं तो थोड़ा सा और इंतिजार कीजिए 100% confirm होने पर आपके साथ जहूर शेयर करेंगे इसके लावा पिछले एपिसोड में हमने आपको बदाया था कि डेबल स्मार्ट शंकर को यहां पर हनुमान फिल्म के प्रेड्यूसर्स हैं वो distribute करने वाले हैं उन्होंने इस फिल्म के theoretical rights लिये हैं और इस चीज़ को अब जो है उन्होंने officially announce भी कर दिया है मेरे पास जो खबर थी उसमें हिंदी वर्जिन इंकल्यूड नहीं था पर आप जो है announcement हुई है उसे साब से सभी भाशाओं को यहां पर निरंजन रेड्डी द्वारा ही रिलीस करवाया जाएगा तो में भी हो सकता है कि North के जो rights है वो बाद में किसी और को बेच दे या फिर किसी और को जो है advance basis पर दे दे जिसके थूर वो हिंदी में जो है इस फिल्म को रिलीस करवा पाएं इसके लाब वैसे तो 15 अगस्ट को काफी सारी फिल्म में जो है थेट्रस मे रिलीस हो रही है पर यहाँ पर दूसी तरफ अगर देखा जाए 15 अगस्ट को ही जो है आपको एक बहुती बड़ी अपकमिंग फिल्म का ट्रेलर भी देखने को मिलने जा रहा है जिया दोस्तों खबर निकल के आई है कि तलमदी वीजे की अपकमिंग फिल्म दे गोट का ज आज का फिल्म टॉक का एपिसोड है कि एवल रिलीस डेट रिलीस डेट पर ही निकल जाएगा क्योंकि आज की जो अगली अपडेट निकल के आ रही है वो भी है एक फिल्म की रिलीस डेट से जहां पर यहां पर रिसेंटली या फिर कह है कली जो है गिल्राजू ने इस को रिलीज होती हुई नजर आएगी और यहाँ पर देखने वाली बात ये भी रहेगी कि अगर ये फिल्म 20 December को रिलीज होती है तो ये रिलीज होगी फिल्म पुषपा 2 के थर्ड वीकेंड के अंदर अब यहाँ पर देखना काफी इंट्रेस्टिंग हो जाएगा कि क्रिस्मस के मौके पर हिंदी ओडियंस की पहली पसंद जो है वो कौन से फिल्म बन पाती है तीन हफते पहले रिलीज हुई पुषपा 2 या फिर रिसेंटली रिलीज हुई फिल्म गेम चेंजर वैसे आपको परसनली क्या लगता है कमेंट शेक्शन में जरूर बताईएगा इसके अलावा वैसे तो आज की डेट में अगर देखा आ जाए तो फिल्म पुषपा 2 का 6 डिसमबर के बाद और पोस्पॉन होना आल्मोस्ट नामुम्किन है यहां से फिल्म पोस्पॉन हो ही नहीं सकती है क्योंकि इतना जादा समय बाकी है जिसके सामने जो काम है वो उतना जादा बाकी नहीं है पर फिर भी जो distribution circle से cover निकल के आ रही है उस हिसाब से यहाँ पर बताया जा रहा है कि काफी ऐसे filmmakers हैं जो अपनी film को ready कर रहे हैं बस ये नजर में रखते हुए कि अगर pushpa film postpone हो गई तो हम वहाँ पर release कर देंगे उन filmों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर नाम निकल के आ रह फिल्म कुबेरा का ये तीनों फिल्मों के जो producers हैं वो फिल्म को ready करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि अगर कोई फिल्म अगर वहाँ पर नहीं आती है December में तो वो अपनी फिल्म को release कर दें हाला कि उनकी planning मुझे नहीं लगता है कि कुछ खास काम करेगी क्योंकि यहाँ से pushpa 2 का postpone होना almost impossible है इसके लब बढ़ते हैं आज की हमारी आखरी update की तरफ और बात कर लेते हैं फिल्म कलकी 289880 के बारे में फिल्म ने अपने हिंदी वर्जिन से 277.40 क्रोस का जो है net collection कर लिया है और ऐसा करते हुए यह फिल्म जो है all time third highest collection करने वाली हिंदी डब्ड फिल्म यह पर बन चुकी है पहले नमबर पर है बाहु बली 2 दूसरे पर है केजिफ 2 और तीसरे नमबर पर कलकी 289880 ने अपनी जगा बना ली है देखने वाली बात यह है कि पहले दो नमबर पर जो फिल्में खड़ी है वो दोनों ही जो है दो ब्लॉक बस्टर फिल्मों की सीक्वल थ है वो अपडेट है वो स्पोयलर है वो क्या है मुझे पता नहीं पर रिसंटली एक इंटरव्यू सामने निकल के आया इस फिल्म के प्रड़क्शन डिजाइनर का जहां पर उन्होंने जो है कुछ ऐसी चीजे बोली जिनको सुनके ऐसा लग रहा है कि यह कैंड ओफ कोई चार दिनों में सुनने और पढ़ने को मिली ही जाएगा तो मेरे साब से डिसकस कर लेना सही ही है उसमें कोई गलत बात है नहीं जहां पर उन्होंने दिये गए इंटरव्यू में यह बताया है कि यहां पर इस फिल्म की कहानी के अंदर केवल एक कॉंपलेक्स नहीं है फिल् के लिए काम करता है वो यहां पर इन सभी चीजों को हैंडल करता है तो मेभी यहां पर कमल हसन को लेकर जो थेयरीज बन रही थी क्या वही कली है या नहीं है तो वो थेयरीज में क्लारेटी जो है कहीना कहीं मिलती हुई नजर आ रही है और उनके इस इंटरव्यू से लग है कि फिल्म में वो जो है कली का रोल प्ले नहीं कर रहे है मेभी कोई और या फिर कोई भी नहीं हो सकता है जस्ट एक पावर की तरह एक एनरजी की तरह ही जो है यहां पर फिल्म में उन्हें दिखाया जाए वो क्या होता है वो तो हमें पार टू में ही पता चलेगा वैसे आपको क्या लगता है इस तरीके के स्टेटमेंट्स स्पोयलर है या फिर चलेगा कमेंट सेक्षन में जरू बताइएगा दोस्तों बस एन तक तक ताज कार वीडियो उमीद करते विडियो आपको पसंद आया होगा विडियो शाइक जरू कीजेगा मलते हमारे अगले विडियो में तब टेखे लिए बाबाई टेक केर